हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel target CivilServices में। तो आज के इस लेक्चर में हम मध्य प्रदेश के चर्चित व्यक्ति को देखने वाले हैं। यह टॉपिक दोस्तों madhya Pradesh police परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, जो कि 8 जनवरी से शुरू हो रही है। तो दोस्तों सभी क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखिए, क्योंकि यहाँ पे हम विद डिटेल में समझेंगे, मतलब जो भी क्वेश्चन करेंगे उसको डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपके लिए कि सुमित्रा महाजन जी को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं कि ये जो सुमित्रा महाजन जी है, इनको 2021 के पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है सुमित्रा महाजन जी। तो यहाँ पे हम बात करते हैं सुमित्रा महाजन जी की, जिनका निवास स्थान है दोस्तों इंदौर, और इन्हें जन सेवा के लिए पद्म भूषण सम्मान 2021 दिया गया था। साथ ही मैं आपको बता दूं कि सुमित्रा महाजन जी पूर्व लोकसभा स्पीकर भी रही है और साथ ही इंदौर की यह पूर्व बीजेपी सांसद है। तो कि यह कितने बार इंदौर से सांसद पद पर रही है, तो 8 बार। और आपके लिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि विवेक सागर का जो संबंध है वो किस खेल से है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो विवेक सागर हैं इनका संबंध है हॉकी से। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन 2। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है विवेक सागर। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो विवेक सागर है इनका निवास स्थान कहाँ का है, तो इटारसी होशंगाबाद का है। विवेक सागर को दोस्तों मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा विक्रम पुरस्कार 2020 भी प्रदान किया गया था। साथ ही आपको याद रखना है कि विवेक सागर को अर्जुन अवार्ड 2021 भी दिया गया है और टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने इंडिया को ब्रॉन्ज मेडल दिलाया था। और साथ ही दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि मध्य प्रदेश सरकार ने इन्हें डीएसपी के पद पर नियुक्त किया है। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है विवेक सागर से। कौन-कौन से दोस्तों, तो इनका जो निवास स्थान है वो इटारसी होशंगाबाद है और इन्हें विक्रम पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया था। और साथ ही दोस्तों विवेक सागर को अर्जुन अवार्ड 2021 से भी सम्मानित किया है और इन्होंने दोस्तों टोक्यो ओलंपिक में हॉकी में इंडिया को ब्रॉन्ज मेडल दिलाया था। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है विवेक सागर जी से। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि 40वीं सीनियर नेशनल तीरंदाजी चैंपियनशिप 2021 में मुस्कान किरार ने कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने जीता है दोस्तों स्वर्ण पदक। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन 1। और आप देख सकते हो ये है दोस्तों मुस्कान किरार। तो मुस्कान किरार का अगर संबंध है दोस्तों किस खेल से, तो तीरंदाजी से। और इन्होंने 40वीं सीनियर नेशनल तीरंदाजी चैंपियनशिप 2021 में स्वर्ण पदक जीता है। और दोस्तों यह कहाँ की रहने वाली है, तो जबलपुर की रहने वाली है, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों यह सम्मानित किया है पलक शर्मा को। करेक्ट आंसर है ऑप्शन 1। और आप देख सकते हो ये है पलक शर्मा, जिन्हें प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया है।
तो यहाँ पे हम दोस्तों बात करें पलक शर्मा की, जो कि रहती कहाँ पर है? तो इंदौर में। मतलब ये कहाँ की निवासी है? तो इंदौर की निवासी है। और बेंगलोर में आयोजित राष्ट्रीय गोताखोरी प्रतियोगिता में पलक शर्मा ने सीनियर वर्ग में स्वर्ण पदक मतलब गोल्ड मेडल जीता था। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है पलक शर्मा से, जो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या करने की घोषणा की है? तो दोस्तों यह घोषणा की है तात्या मामा भील। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन वन। तो दोस्तों यहाँ पे हम बात करें, ये जो तात्या मामा भील है, इसका जो जन्म स्थान है वो खंडवा है। याद रखना आपको कि ये जो तात्या मामा है यह दोस्तों आदिवासी भील समुदाय के सदस्य थे। भारत में सक्रिय एक जननायक आदिवासी नायक थे और यह दोस्तों भारतीय रॉबिन के रूप में इनको जाना जाता था। तो यहाँ पे दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि ये जो पाताल पानी रेलवे स्टेशन है इसका नाम आप बदल कर क्या कर दिया है? तो तात्या मामा भील। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि ये जो तात्या मामा भील है यह दोस्तों आदिवासी भील समुदाय के सदस्य थे और इनका जो जन्म है दोस्तों वो खंडवा में हुआ था। तो ये महत्वपूर्ण पॉइंट है तात्या मामा भील से। और आपने देख लिया दोस्तों ये है तात्या मामा भील। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि भूरी बाई का जो संबंध है वो किस समुदाय से है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो भूरी बाई है इनका संबंध है भील समुदाय से। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन टू। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है भूरी बाई, जिन्हें पद्मश्री 2021 से सम्मानित किया गया था। यह दोस्तों भारतीय चित्र कलाकार एवं आदिवासी लोक कलाकार है। इनका जो निवास स्थान है वो क्या है दोस्तों? तो यह झाबुआ है। याद रखना है इनका जो निवास स्थान है वो कौन सा है? तो यह झाबुआ है। साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इन्हें मध्य प्रदेश संस्कृति विभाग का ब्रांड एम्बेसडर भी नियुक्त किया गया है। संस्कृति पर्यटन और अधिकारिता मंत्री कौन है? तो यह उषा ठाकुर जी है। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है दोस्तों इस क्वेश्चन से जो आपको याद रखना है। तो याद क्या रखना है आपको कि भूरी बाई का जो संबंध है वो किस समुदाय से है? तो भील समुदाय से। और इनको दोस्तों पद्मश्री पुरस्कार 2021 से भी सम्मानित किया है। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन के ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर का जो संबंध है वो किस खेल से है? तो इनका संबंध है शूटिंग से। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर, जिनका संबंध शूटिंग खेल से है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर है खरगोन जिले के निवासी हैं और इन्होंने दोस्तों आईएसएसएफ विश्व जूनियर चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। तो याद रखना आपको कि ये जो ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर हैं इनका संबंध किससे है? तो शूटिंग से। और यह कहाँ के रहने वाले दोस्तों? तो खरगोन जिले के। साथ ही आपको याद रखना है कि इन्होंने आईएसएसएफ विश्व जूनियर चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है? तो गोल्ड मेडल जीता है। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन है दोस्तों कि पद्मश्री कपिल तिवारी का जो संबंध है वो किस जिले से है? तो इनका संबंध है दोस्तों सागर जिले से। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है कपिल तिवारी। तो याद क्या रखना है आपको कि कपिल तिवारी का जो संबंध है वो कौन से जिले से है? तो सागर से। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कपिल तिवारी को पद्मश्री पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया था और इनको साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए यह सम्मान दिया गया है। तो याद रखना ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है पद्मश्री कपिल तिवारी जी से, जो आपको याद रखना है। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि पंडित रविशंकर शुक्ल किस राज्य के पहले मुख्यमंत्री थे? तो यह पहले मुख्यमंत्री थे हमारे मध्य प्रदेश के। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन टू। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है पंडित रविशंकर शुक्ल। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश के जो पहले मुख्यमंत्री थे उनका जो कार्यकाल है वो 1 नवंबर 1956 से 31 दिसंबर 1956 तक चला था। और ये जो पंडित रविशंकर शुक्ल है दोस्तों, इनका जो संबंध है वो किस पार्टी से था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से इनका संबंध था। इनका जो जन्म स्थान है वो है दोस्तों सागर, मध्य प्रदेश। याद रखना आपको कि पंडित रविशंकर शुक्ल का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो सागर, मध्य प्रदेश में। और आपको याद रखना दोस्तों कि छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में स्थित विश्वविद्यालय का जो नाम है वो इन्हीं के नाम पर रखा गया है, ये भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पे कौन कौन से पॉइंट याद रखना है आपको कि मध्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो यह थे दोस्तों पंडित रविशंकर शुक्ल। और इनका जो संबंध है वो किस पार्टी से है? तो इनका जो संबंध है दोस्तों वो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से। साथ ही मैं आपको बता दूं कि इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो सागर, मध्य प्रदेश में। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि लता मंगेशकर को कब भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों ये जो लता मंगेशकर जी है इन्हें 2001 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है लता मंगेशकर जी। तो लता मंगेशकर का जो संबंध है वो किस क्षेत्र से है? तो संगीतकार से है। और इनका जो जन्म है दोस्तों वो इंदौर में हुआ था। और उपनाम क्या क्या है इनके? तो स्वर कोकिला और भारत कोकिला। याद रखना आपको इनके जो उपनाम है वो क्या है? तो स्वर कोकिला और भारत कोकिला के नाम से इन्हें जाना जाता है। तो याद रखना आपको कि लता मंगेशकर जी को भारत रत्न से कब सम्मानित किया था? तो 2001 में। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और आपके लिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी हैं इनका जन्म इंदौर जिले के महू में हुआ था। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन टू। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। तो दोस्तों यहाँ पे आपको याद रखना है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि एवं न्याय मंत्री कौन थे? तो यह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे। और इन्हें दोस्तों संविधान के निर्माता भी माना जाता है। ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है जो आपको याद रखना है।
और आपके लिए अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कौन थे? तो यह थे दोस्तों कैलाश जोशी। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन वन। और आप देख सकते हो ये है दोस्तों कैलाश जोशी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कैलाश जोशी का जो संबंध है वो किस क्षेत्र से? तो राजनीति से। और इनका जो जन्म है वो देवास मध्य प्रदेश में हुआ था और यह मध्य प्रदेश के नौवें मुख्यमंत्री थे। और याद रखना आपको कि मध्य प्रदेश के यह प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री भी रहे हैं। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है कैलाश जोशी से जो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि शंकर दयाल शर्मा का संबंध किस क्षेत्र से है? इनका जो संबंध है वो राजनीति से है। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन टू। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है शंकर दयाल शर्मा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो शंकर दयाल जी शर्मा है इनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो राजनीति से। और इनका जन्म स्थान कहाँ पर है? तो भोपाल में है। और मध्य प्रदेश के यह दोस्तों नौवें राष्ट्रपति रहे हैं और भारत के आठवें उपराष्ट्रपति भी रहे हैं। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है शंकर दयाल शर्मा से जो आपको याद रखना है। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि अर्जुन सिंह मध्य प्रदेश के कौन से स्थान के मुख्यमंत्री थे? तो इनका जो स्थान है दोस्तों वो बारहवां था। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन फोर। और इनका जो जन्म है वो चूरू होटू जिला सीधी मध्य प्रदेश में हुआ था और यह मध्य प्रदेश के बारहवें मुख्यमंत्री थे। इन्हीं के समय दोस्तों उन्नीस सौ चौरासी में मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था। कहाँ पर? मतलब याद रखना आपको ये जो भोपाल गैस त्रासदी हुई थी यह इन्हीं के कार्यकाल में हुई थी, ये आपको याद रखना है। और यहाँ पे दोस्तों जो उपयुक्त मतलब जो गैस का रिसाव हुआ था उसका नाम क्या था? तो मिसाइल आइसोसाइनेट था। और यह कब हुआ था, यह घटना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौरासी में। और अब चलता है अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन की प्रसिद्ध संगीत सम्राट तानसेन के बचपन का नाम क्या था? तो इनका नाम था दोस्तों रामतनु पांडे। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन टू। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है रामतनु पांडे। तो मैं आपको बता दूं कि मुगल शासक अकबर के नौ रत्नों में सम्मिलित संगीत सम्राट तानसेन का जो जन्म है वो 1506 में, याद रखना दोस्तों आपको 1506 ईस्वी में ग्वालियर के मेहात नामक ग्राम में हुआ था। और इनका जो बचपन का नाम था वो क्या था? तो यह रामतनु पांडे था, ये आपको याद रखना है। और आपके लिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि कैलाश सत्यार्थी का जो संबंध है वो किस जिले से है? तो इनका संबंध है विदिशा से। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है कैलाश सत्यार्थी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बाल अधिकार कार्यकर्ता एवं बाल श्रम के विरुद्ध संघर्ष करने वाले कैलाश सत्यार्थी का जो जन्म है वो 11 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को विदिशा में हुआ था। और वर्ष 1980 में दोस्तों इन्होंने बचपन बचाओ आंदोलन की शुरुआत की थी। और इसके अतिरिक्त राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यौन शोषण और, और बाल तस्करी के उन्मूलन के लिए इन्होंने कार्य भी किए हैं। और वर्ष 2014 में दोस्तों इन्हें नोबेल का शांति पुरस्कार प्रदान किया गया था। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है कैलाश सत्यार्थी से जो आपको याद रखना है।
याद रखना है दोस्तों आपको इनका जन्म कहाँ पर हुआ था, तो विदिशा में। और साथ ही आपको याद रखना है कि इन्हें नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था, तो 2014 में। और नोबेल पुरस्कार दोस्तों किस टाइप का, तो इन्हें शांति के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया है। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है कैलाश सत्यार्थी से। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, चंद्रशेखर आजाद की। तो चंद्रशेखर आजाद जो कि एक स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे, इनका जन्म दोस्तों भाबरा गांव जिला अलीराजपुर में हुआ था। तो आपको क्या याद रखना है यहाँ पे, चंद्रशेखर आजाद को जो जन्म है वो कहाँ पर हुआ था, तो भाबरा गांव में, जो कि दोस्तों कौन से जिले में आता है, तो अलीराजपुर जिले में आता है। साथ ही आपको याद रखना है कि इनका जो संबंध है वो किससे है दोस्तों, तो यह एक स्वतंत्र संग्राम सेनानी थे, ये आपको पता होना चाहिए। और अब बात करते हैं कुमार गंधर्व की। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो कुमार गंधर्व है इनका जो संबंध है वो किससे है, तो कला, मतलब यह दोस्तों एक गायक कलाकार है। इनका जो जन्म है वो धारवाड़ कर्नाटक में हुआ था और इनकी जो मृत्यु है दोस्तों देवास मध्य प्रदेश में हुई थी और इन्हें पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया है। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है कुमार गंधर्व से जो आपको याद रखना है। और अब दोस्तों बात करते हैं जावेद अख्तर की। तो जावेद अख्तर का जो संबंध है वो है दोस्तों गीतकार से। तो मैं आपको बता दूं कि जावेद अख्तर का जन्म 17 जनवरी 1945 को ग्वालियर में हुआ था और इन्हें दोस्तों वर्ष 1999 में पद्मश्री, वर्ष 2007 में पद्मभूषण और वर्ष 2004-5 में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा किशोर कुमार सम्मान से सम्मानित किया गया था। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है जावेद अख्तर से जो आपको याद रखना है। और आज का लेक्चर दोस्तों यहीं पर एंड होता है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर ले। यहाँ पे दोस्तों डेली हम नेशनल current affairs और डेली मध्य प्रदेश current affairs करते हैं। साथ ही हम मध्य प्रदेश जीके को भी देखते हैं और कुछ मोस्ट सेलेक्टेड क्वेश्चन जो जीके सीरीज के होते हैं उन्हें भी हम डेली देखते हैं। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें। और साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश current affairs 2021 की पीडीएफ हमने लॉन्च कर दी है। यदि आपने अभी तक इस पीडीएफ को परचेस नहीं किया है तो इसे परचेस जरूर कर लें। और इसके लिए दोस्तों आपको जो नंबर है यह व्हाट्सएप नंबर है जहां पे आप मैसेज या कॉल करके हमारे से पीडीएफ परचेस कर सकते हो। तो दोस्तों आज का लेक्चर यहीं पर एंड होता है। अगर आपको हमारा लेक्चर और आपको हमारी मेहनत अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर करें, शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.